ट्विटर के चार पूर्व एग्जीक्यूटिव या फिर जिसे अब एक्स माना जाता है, उन्होंने Elon Musk को सू किया है। अब उन्होंने सू किया है 128 मिलियन डॉलर के लिए सेवरेंस ड्यूज में, जिसे कहा जाता है। यानी कि उनका मानना है कि मस्क जो हैं उनको कम से कम इतने पैसे ड्यू करते हैं फॉर्मर एम्प्लॉयज़ के तौर पे। अब ये जो सेवरेंस ड्यूज का लॉ सूट है, याद रखिए, फॉर्मर सीईओ, फॉर्मर सीएफओ जो है कंपनी के, former chief legal officer, former general counsel, इन सभी ने फाइल किया है। और उन्होंने ये कहा है कि देखिए मस्क जो है, Elon Musk, कम से कम उनको एंटाइटलमेंट जो है इन सब एम्प्लॉयज़ को 128 मिलियन डॉलर की है सेवरेंस ड्यूज़ में। ये लॉसूट जो है फेडरल कोर्ट में फाइल हुआ है सैन फ्रांसिस्को में। और ये याद रखिए एक लेटेस्ट चैलेंज है एक तरह से जो Elon Musk फेस कर रहे हैं जब से उन्होंने ये सोशल मीडिया कंपनी को अक्वायर किया है अक्टूबर 2022 में, जिनको उन्होंने लेटर ब्रांड किया, रीब्रांड किया एक्स के तौर पर। अब मस्क उन्होंने कहा है, जो एम्प्लॉयज़ हैं उन्होंने क्लेम किया है लॉसूट में कि देखिए जो Elon Musk हैं वो बिल्स नहीं देते हैं, वो ऐसा मानते हैं कि रूल्स उनको अप्लाई नहीं करते हैं। ये सब लॉ सूट में फॉर्मर एम्प्लॉयज़ ने कहा है। और उन्होंने ये कहा है कि देखिए पावर का एक तरह से मिसयूज़ हो रहा है, तो उन्होंने ये सब क्लेम किया है लॉ सूट में। उन्होंने यहाँ तक कि ये तक कहा है कि देखिए जिस दिन हमें फायर किया गया था उसका कोई कारण नहीं था, और उन्होंने ये भी मेंशन किया है लॉ सूट में।